Welcome back, good morning मित्रों। जो अगला टॉपिक है वह है आपका ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से रिलेटेड, यानी कि इतिहास विषय से रिलेटेड है। और इस टॉपिक में हम लोग भारत में जो ब्रिटिश भूमि व्यवस्था थी, यानी लैंड सेटलमेंट क्या था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में, उसके बारे में इस वीडियो में व्याख्या की जाए। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के आगमन से पूर्व भारत में जो परंपरागत भू व्यवस्था थी, यानी कि अभी जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना नहीं हुई थी उससे पहले भारत में जो भू व्यवस्था थी, जो भूमि व्यवस्था थी, और स्पेशली रूप से जब सत्रह सौ चौंसठ का जो वार बक्सर हुआ था, बक्सर का युद्ध हुआ था, तो इस युद्ध के बाद जब सत्रह सौ पैंसठ की इलाहाबाद संधि के तहत कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिली, तो उसको क्या हुआ, दीवानी मिलने के साथ ही साथ ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पे टैक्स वसूलना स्टार्ट किया। और धीरे-धीरे जैसे जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के अलग-अलग भागों को कंपनी ने अपने कंट्रोल में करना स्टार्ट किया, यहाँ पे अपने जो प्रशासनिक व्यवस्था थी उसको स्थापित करना स्टार्ट किया। उसके बाद क्या किया कंपनी ने, यहाँ पे अपनी आय बढ़ाने के निमित्त, यानी कि कैसे कंपनी अपनी आय बढ़ाए, उसके तहत क्या किया, इसने कृषि व्यवस्था में और भूमि व्यवस्था में हस्तक्षेप करने का काम कंपनी के द्वारा किया गया। तो देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के आगमन से पूर्व भारत में जो परंपरागत भू व्यवस्था थी उसमें भूमि पर किसानों का अधिकार था, यानी कि उस, उससे पहले किसानों का अधिकार था भूमि पे, और भूमि जो हुआ करती थी वह टोटल समाज की हुआ करती थी, यानी कि लैंड परचेजिंग का काम नहीं होता, होता था, यानी कि भूमि की खरीद फरोख्त नहीं होती थी, तथा फसल का एक भाग सरकार को दे दिया जाता था। और कंपनी ने अपने खर्चों की पूर्ति एवं अधिकाधिक लाभ कमाने के उद्देश्य से भारत की कृषि व्यवस्था में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया। यानी जैसे जैसे कंपनी का जो प्रशासनिक एकाधिकार था और साथ ही साथ कंपनी का जो एरिया जब बढ़ता गया, तो उसी के साथ साथ उसने क्या किया कि अपने खर्चों की कैसे पूर्ति की जाए। अब कंपनी ने क्या किया, यहीं भारत के पैसों से ही उसे यहीं पे इन्वेस्टमेंट का नाम दिया और साथ ही साथ जो भी प्रशासनिक और सैनिक खर्च आए यहीं के पैसे से उन्होंने क्या किया, उस खर्च की पूर्ति करने का काम किया।
तो वही कंपनी ने अपने खर्चों की पूर्ति एवं अधिकाधिक लाभ कमाने के उद्देश्य से भारत की कृषि व्यवस्था में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया कि कैसे भारत की कृषि व्यवस्था में क्योंकि भारत की जो अर्थव्यवस्था का मेन जो सोर्स था वह एग्रीकल्चर था, कृषि था। तो कृषि में सबसे पहले हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया तथा करों के निर्धारण एवं वसूली के लिए एक नई प्रकार की भू प्रणालियों को जन्म दिया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। ओके, इनमें देखिए जो भू प्रणालियां थी वह पहला थी इजा-, इजारेदारी पर था, दूसरा अस्थायी बंदोबस्त जिसे permanent settlement भी कहा जाता है, और तीसरा जो था वह Raitwari व्यवस्था। ओके, Raitwari system, और जो लास्ट फोर्थ रहा वह mahalwari सिस्टम था या mahalwari पद्धति का कहा जाता है। तो ब्रिटिशकालीन इन भूमि व्यवस्थाओं का हम वन बाय वन करके एक एक करके इसकी व्याख्या करेंगे। तो आइए देखते हैं, पहला इजारेदारी प्रथा क्या थी। जो ये इज-, इजारेदारी प्रथा थी, इस ये आधुनिक समय की जो ठेकेदारी व्यवस्था चलती है, कॉन्ट्रैक्टिंग सिस्टम, उस बेस पे आधारित थी। इसे सबसे पहले 1772 में वारेन हेस्टिंग ने लागू किया। इसके पहले जब लॉर्ड क्लाइव बंगाल का एक दूसरी बार गवर्नर जनरल बन के आया तो उसने इन सब व्यवस्थाओं में हस्तक्षेप करने का काम नहीं किया। जैसे पहले चला आ रहा था उसी टाइप से एक टैक्स वसूलते थे। लेकिन 1772 ईस्वी में वारेन हेस्टिंग ने ejaredari system को लागू करने का काम किया। इस जो सिस्टम था या प्रथा थी, इसकी दो विशेषताएं थी। पहला कि वारेन हेस्टिंग ने जिस प्रथा को लागू किया वह पंचवर्षीय प्रणाली पर आधारित था, यानी कि 5 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पे, ठेके पे दे दिया जाता था टैक्स वसूलने का। और दूसरा जो था, सबसे दूसरी जो विशेषता थी ejaredari system की, कि सबसे अधिक बोली लगाने वाले व्यक्ति को ही भूमि ठेके पर दी जाती, जिससे अधिक से अधिक क्या हो, उन्हें टैक्स मिले। फिर अगर बात करें तो 1777 में 5 साल के स्थान पर बाद में चल के लॉर्ड हेस्टिंग ने क्या किया कि 1777 में, यानी 1772 के बाद 1777 में इसने जो पंचसाली भूमि व्यवस्था थी, यानी 5 साल ठेके पे देने की जो प्रथा थी, इसको समाप्त करके अब एवरी ईयर्स यानी हर साल कॉन्ट्रैक्ट पे दिया जाने लगा, जिससे क्या हुआ, सरकार की आय बढ़ी। तो ये रहा आपका इ-, ejaredari system. बाद में चल के इस व्यवस्था को, इस व्यवस्था में बहुत सी कमियां आई, उन कमियों को देखते हुए बाद में इस व्यवस्था को हटा दिया गया। और उसके बाद मेन ये जो तीन व्यवस्थाएं थी, अस्थायी बंदोबस्त, Raitwari और mahalwari पद्धति को लार्ज पूरे जो ईस्ट इंडिया कंपनी का एरिया था यानी ब्रिटिश प्रोविंसेस थे उसमें लागू करने का काम किया गया। देखिए, पहला इजारेदारी बंदोबस्त क्या था।
इस व्यवस्था को जमींदारी या इस्तिमरारी व्यवस्था भी कहा जाता है, क्योंकि अस्थायी बंदोबस्त में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी या सरकार ने जमींदारों के साथ डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट करने का काम किया। इसे सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू किया गया था। सत्रह सौ तिरानवे में इसे बंगाल, बिहार, उड़ीसा और यूपी के बनारस प्रखंड, जो बनारस का जो एरिया था बहुत बड़ा था, वहाँ पे और कर्नाटक के उत्तरी भागों में इसे लागू किया गया था। यह टोटल भारत के ब्रिटिश जो आधिकारिक क्षेत्र थे उसके 90 परसेंट, उन्नीस परसेंट भाग पर इस व्यवस्था को लागू किया गया था। इस व्यवस्था की विशेषता यह थी कि इसमें मालिक जमींदार हुआ करता था और यह जो ठेकेदारी, जो अस्थायी बंदोबस्त किया गया, यह पैतृक हुआ करती थी और पैतृक होने के साथ साथ यह हस्तांतरणीय भी थी, यानी कि यह अपने बेटों को, अपने पूर्वजों को, अपने आगे आने वाली पीढ़ियों को क्या करते थे, जमींदारी हस्तांतरित होता रहता था ऑटोमेटिक। बाप मरा बेटे का, बेटा मरा फिर बेटे का, तो इस टाइप का सिस्टम था। अस्थायी बंदोबस्त में सरकार को कुछ फायदा भी हुआ तो कुछ घाटा भी हुआ। इसमें क्या किया गया था, जो अस्थायी बंदोबस्त में जो टैक्स था, जो कर था, वह फिक्स कर दिया गया था। फिक्स करने के साथ अगर अधिक उत्पादन होता था तो जमींदार रख लेते, जिसमें कंपनी को घाटा गया। लेकिन इसका फायदा कंपनी को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के स्वतंत्रता संघर्ष में मिला। जब 1857 का रिवोल्ट हुआ था, उसमें यही बंगाल के जमींदारों ने, यानी जो अस्थायी permanent settlement के तहत जिन जमींदारों को कंपनी ने स्टैंड किया था, उन्होंने बड़े पैमाने पे कंपनी का सपोर्ट करने का काम किया था। तो ये रहा। इसमें होता था कि जमींदार कुल रकम का दस बाई ग्यारह भाग, यानी टेन बाई इलेवन परसेंट जो भाग होता था मोस्टली वह कंपनी को देता था, तथा जमींदारी वसूलने के एवज में उसे वन बाई इलेवन परसेंट यानी कि एक बाई ग्यारह परसेंट भाग वह स्वयं रखता था। इस व्यवस्था से कंपनी की आय में उल्लेखनीय वृद्धि हुई और उसे कंपनी ने क्या किया, यहाँ पे युद्ध लड़े, यहाँ पे व्यापार में इन्वेस्ट करने का काम किया और भी बहुत चीज़ें करने का काम किया गया कंपनी के द्वारा। देखिए जो नेक्स्ट है वह है Raitwari व्यवस्था। रैयत मीन्स होता है किसान। यानी इस व्यवस्था में ईस्ट इंडिया कंप जो सरकार थी, कंपनी थी, कंपनी ने सीधे किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने का काम किया, यानी कि बीच के जो बिचौलिए थे उनको हटाने का काम किया गया। इसके, इसका जो जन्मदाता था सर थॉमस मुनरो था। ओके, इसे 1820 और 22 के आसपास, सबसे पहले सत्रह सौ बयासी में इसे लागू किया गया था एक छोटे से गांव में कर्नल रीड के द्वारा, लेकिन बाद में चल के इसे बड़े व्यापक पैमाने पर 1820 में थॉमस मुनरो के द्वारा लागू किया गया।
में यह लागू करने वाला जो एरिया था मद्रास था, बम्बई था और असम के कुछ भागों में इसे लागू किया गया था। इसमें डायरेक्ट किसानों के साथ संबंध स्थापित किया गया था, यानी किसानों के साथ डायरेक्ट रैयतों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया गया था। इससे बिचौलियों की जो व्यवस्था थी इसमें समाप्त कर दी गई थी। या टोटल ब्रिटिश भारत के, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के एरिया के 51% भाग पे इस व्यवस्था, यानी कि सबसे बड़े भाग पे raitwari सिस्टम को लागू करने का काम किया गया था। तो इससे किसानों को भी फायदा हुआ और साथ ही साथ ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी फायदा हुआ था। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जितनी भी भूमि से संबंधित जो पॉलिसी अपनाई थी वह सिर्फ अपने लाभ के लिए ही बनाई और अपनाई गई थी उनके द्वारा। देखिए जो लास्ट है वह है mahalwari पद्धति। महाल का अर्थ होता है ग्राम। ओके, तो भारत में जैसी जैसी सिस्टम जहाँ पे था उसी में थोड़े बहुत चेंजेस के साथ अपना फायदा देखते हुए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, अलग अलग भारत के अलग अलग भागों में भूमि व्यवस्था, नई भूमि व्यवस्थाओं को लागू करने का काम किया। तो इसमें क्या किया गया mahalwari पद्धति में, इसका लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम में इसे मध्य प्रांत, आगरा, पंजाब के क्षेत्रों में लागू किया गया और यह टोटल ब्रिटिश भारत का ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के भाग के कुल 30% क्षेत्रफल में, यानी 30% एरिया में इसे अप्लाई करने का काम किया गया। लगान का जो निर्धारण होता था यह संपूर्ण गांव, जो संपूर्ण महाल होता था उसके उत्पादन के आधार पर लगता था और जिस महाल का जो मुखिया होता था, प्रमुख होता था, महाल प्रमुख होता था, उसे लगान कलेक्ट करने की जिम्मेदारी दी जाती थी और जो किसान लगान अदा नहीं करता था उसकी भूमि से या महाल प्रमुख जो होता था या जो गांव का मुखिया होता था उसे बेदखल कर सकता था। यह अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इस महाल प्रमुख को mahalwari बंदोबस्त में प्रदान करने का काम किया गया था। ओके, तो ये जो व्यवस्थाएं थी, Raitwari बंदोबस्त, इजारेदारी, रैतवा, फिर mahalwari सिस्टम एक बड़े पैमाने पे भारत में लागू की गई और यह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो आय का एक स्रोत रहा भूमि व्यवस्था, क्योंकि भूमि व्यवस्थाओं की जितनी भी रूल रेगुलेशन नियम कानून थे सब ईस्ट इंडिया कंपनी के फेवर में थे। ओके, तो ये रहा आपका ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के दौरान स्टार्टिंग के, यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अपने शुरुआती चरण के दौरान भारत में जो भूमि व्यवस्था थी जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने लागू किया था, ये रहा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। ओके।